दिल्ली के रोहनी जिले के अलिपूर थाना एरिया के बुड़पूर गाउं की महिला ने बैंक के आगे लाइन में लगकर बैंक से 4,000 रुपे लिए सुष्मा अपने बुड़पूर गाउं से 5 किलोमिटर दूर अलिपूर के बैंक में गई थी पाउं से अपंग सुष्मा बैग हाथ में लेकर चल रही थी तभी ये दो लड़के एक बैग पर सवार थे यहां से गुजरे और महिला का बैग ही छीन ले गए नोट बंदी में ये 4,000 मुश्किल से हासिल किये पर ये भी बैकर्स छीन ले गए सुष्मा फिलाल रो रही है और बाइकर्स देखिए सीसी टीवी में साफ नजरा रहे हैं अब उदर से बाइक वाला आया एक दम हाथ में से पनी की पनी चीन के लेगा उसमें 4,000 रुपे थे ये पहली घटना नहीं इससे पहले चैन स्नैचिंग भी यहां बाइकर्स ने कई बार की है यहां महिलाएं बिल्कुल भी सेफ नहीं है चरूरत है इस तरह के बाइकर्स पर लगाम लगे दिल्ली से दिल्ली दरपन के लिए अनील कुमार की रिपोर्ट